आज की वीडियो में मैं आपको बताने जा रहा हूँ कैनड़ा के वो तीन एहम इंपॉर्णन प्रोविंसेस विदाउट जाब अफ़र जो आप अप्लाई कर सकते हैं तीन प्रोविंसेस वो कौन से हैं? अलबर्टा, नोवास्कोशिया और सस्काइशन ये तीन एहम प्रोविंसेस हैं जिसके तहट आप विदाउट जॉब आफ़र भी नॉमिनेशन हसल कर सकते हैं नॉमिनेशन अगर आपको मिलेगी तो 600 पॉइंट आपको एडिशन मिल जाते हैं प्रोवाइल के अंदर एड होने के लिए जिसके तहट आप एज़िली एक्पोसिंटरी के अंदर अपना सेलेक्शन और इन्विडेशन ले सकते हैं तो ये तीन प्रोविंसे जो मैंने आज को बताएं बहुत ही एहम है अलबर्टा 300 प्लस 11 स्कोर के उफ़र सेलेक्शन करता है लोवास कोशे के अंदर कोई as such cut-off system नहीं है वो अपने ही तहट occupation in demands के अंदर हर rounds के अंदर वो अपना occupations को खुद तायन करता है और सेलेक्ट करता है इसी तरी किसे सबसे ज़्यादा मशूर और सबसे ज़्यादा rounds करने वाला प्रोविंस है वो भी अपने दो stream के तहद लोग को invite करता है एक उनका है occupation in demand और एक है express entry जिनकी profile express entry में बनी वी है वो सबस्केशन में अलग से अपनी portal के तहद अपलाई कर सकते हैं मशर्ट यह कि आप 60 points and above बना रहे हों कट-off का जो रुजहान रहा है चाहे वो occupation in demand category के अंदर हो चाहे वो express entry के अंदर हो government का जो रुजहान है Saskatchewan का वो है 65 and above points का ट-off के ओपा तो इसलिए आपको यह देखना होगा कि आप किस तरीके से आपको अपनी calculations देखनी होगी age, qualification, work experience और language assessment उन लों के लिए बहुत ज़दा फाइदा है जिनके relative चाहे वो cousins ही क्यों ना हो Saskatchewan में, Regina में, Saskatoon के अंदर जो शहर है उसमें अगर रह रहे हैं या Saskatchewan में किसी भी area में अगर रह रहे हैं तो आपको 20 additional points मिल जाते हैं तो मैं समझता हूँ कि इस पर आपको भर्पूर फाइदा उठाना चाहिए और आपको apply करना चाहिए Canada Immigration उओं को फिर दुबारा से सिसला शुरू किया है कि वो लोगों को nominate करिये through the promotion nominee program और federal के अंदर भी इंशाला उमीड है ये cut off नीचे होगा आज के लिए इतना ही मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और topic के साथ प्राइद लिमिटेड हाइद इमिग्रेशन कंसल्टिंग फर्म पाकिस्तान